नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Cosmic Forum by Luxmi Narayan. First of all very good morning to all of you. जैसा आपको मालूम है कि लास्ट के वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने आपके साथ 13.8 एक्सरसाइज स्टार्ट किया था 3D geometry के अंदर, जिसका नाम था angle between line and a plane. और मैंने आपको बोला था CBSE as well as JEE point of view से मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट topic है। आज हम उसके कुछ और बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। आपसे क्या कहते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर 8 तक हमने कर लिया था। Question number 9, find the vector and the Cartesian equation of the plane containing these two lines. ठीक है, आपसे कहते हैं हम लोगों को एक plane का इक्वेशन निकालना है। जैसे ये है, हम लोगों को इस plane का इक्वेशन निकालना है। ये plane जो है वो दो लाइनों को कंटेन करता है। ये वाली जो line है इसकी इक्वेशन है vector r, this will be i cap plus का जे कैप और प्लस में s into में आई कैप प्लस का 2j cap और माइनस का के कैप। ऐसी जो ये दूसरी इक्वेशन है ये हमारे पास है vector r, this will be i cap plus का जे कैप प्लस का t minus का आई कैप प्लस का जे कैप और माइनस का 2k cap. ठीक है, हम लोगों को इस plane का इक्वेशन निकालना है। मैंने आपको समझाया था अगर मुझे किसी plane का इक्वेशन निकालना है तो एक तो मुझे पासिंग पॉइंट चाहिए और एक जो नॉर्मल होता है उसकी डायरेक्शन रेशियो चाहिए। अगर किसी तरीके से वो दोनों चीजें मिल जाए तो अपना काम बन जाएगा। स्टार्ट करते हैं। पासिंग पॉइंट तो खूब हमने आपको समझाया था, कोई भी एक line अगर किसी भी एक plane में लाई करेगी तो दो कंडीशन सेटिस्फाई करेगा। सबसे पहला, जहां से line पास करती है वहां से plane पास करेगा, और जो plane का नॉर्मल होगा वो इन दोनों लाइंस की डायरेक्शन रेशियोज के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, डायरेक्शन के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। सही है। तो सबसे पहले हमने ये लिखा ए बी सी, तो आप क्या लिखेंगे, let A B C be direction ratios of normal of required plane. जो plane मुझे निकालना है उस plane के नॉर्मल की डायरेक्शन रेशियोज है। ठीक है जी, समझ में आ गया। चलिए उसके बाद देखिए ये वाली जो line है वो किस पॉइंट से पास करती है, ये पास करती है 1 1 और 0, और ये भी पास करती है 1 1 और 0। इसका मतलब ये दोनों पॉइंट सेम है। आप इसको थोड़ा ऐसे बना लेना, कोई फर्क नहीं पड़ता, जस्ट ये तो रिप्रेजेंटेशन के लिए है। फिर आपसे कहते हैं इसकी डायरेक्शन रेशियोज कितनी है, 1 2 और -1, और इसकी कितनी है -1 1 और -2। तो आप लिख सकते हैं so equation of required plane, अगर मैं plane की इक्वेशन निकालना चाहता हूं तो निकाल सकता हूं। पासिंग पॉइंट क्या है, 1 1 0, so a into x minus 1 plus का b into y minus 1 और प्लस का c into z minus 0, this will be equal to 0। This will be the required equation of the plane. Passing point चाहिए था, दोनों line का पासिंग पॉइंट सेम है 1, 1, 0, so a into x minus 1 plus का b into y minus 1 और प्लस का c into z minus 1। अब किसी तरीके से अगर मुझे abc का वैल्यू मिल जाए तो बात बन जाएगा, ठीक है जी। आगे चलते हैं, देखिए आपसे क्या कहता है। फिर आपसे कहता है कि जो line है वो plane के बीच में लाई करती है, तो आप क्या लिखोगे, since both lines lies in plane, ये दोनों की दोनों लाइनें जो है वो plane में लाई करती हैं। अगर plane में लाई करती है तो ऑब्वियस सी बात है b dot n किसके इक्वल आएगा, 0 के इक्वल आएगा। अगर b dot n 0 के इक्वल आएगा तो आप इसको लिखोगे a plus का 2b और माइनस का c 0, इससे मल्टीप्लाई करेंगे a multiply 1, 2 multiply b और माइनस 1 मल्टीप्लाई c, तो a plus का 2b minus c is equal to 0, ठीक है। यहां चलते हैं, ये क्या आएगा, this will be minus का a, next क्या आएगा प्लस का 1b और उससे नेक्स्ट क्या आएगा माइनस का 2c, this will be equal to 0, ऐसा बन जाएगा। अब हमें क्या करना है, abc का वैल्यू निकालना है। ऑब्वियस सी बात है होमोजीनियस इक्वेशन है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड लगाएंगे, जिसको हम लोग 23-12 मेथड भी बोलते हैं। सबसे पहले सेकंड नंबर वाले कोएफिशिएंट लिखेंगे 2 और 1, फिर थर्ड नंबर वाले लिखेंगे -1 और -2, फिर फर्स्ट नंबर वाले लिखेंगे 1 और -1 और फिर सेकंड नंबर वाले लिखेंगे 2 और 1, सही है जी। फिर हमने इसको क्या लिखा, this is A B और C। तो A का वैल्यू मेरे पास कितना आएगा, this will be -4। जब इधर मल्टीप्लाई करूंगा एक निशान अपनी मर्जी से लगाना माइनस का तो प्लस हो जाएगा। जब हम b का वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, this will be 1, इसका मल्टीप्लाई मैं उधर करूंगा तो प्लस का 2 आ जाएगा। ऐसे मैं c का वैल्यू निकालूंगा तो मेरे पास कितना आएगा, this will be again 1 plus का 2। तो अगर मैं यहां से वैल्यू की बात करूंगा तो -3, 3 और 3, ये वैल्यूज हमारे पास आ रही है, ठीक है जी। इन वैल्यूज को इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर दे तो बोले क्या आएगा, माइनस का 3 इंटू में x minus 1 plus का 3 इंटू में y minus 1 और प्लस का 3 इंटू में z minus 0, this will be 0, सही है। तो हमने इसको लिख दिया माइनस का 3x plus का 3, 3y और माइनस का 3 और प्लस का 3z, this will be equal to 0। तो 3 से 3 कैंसिल हो गया, सही है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इसमें से -3 को भी कॉमन ले लो तो हमारे पास आएगा x minus y minus z, this will be 0। So x minus y minus z 0 by Minus 3, this will be equal to 0। So this is the required equation of the plane in the Cartesian form. ये plane का इक्वेशन है कार्टेशियन फॉर्म में। अब हम लोगों को क्या करना है, अब हम लोगों को वेक्टर फॉर्म बनाना है। तो वेक्टर फॉर्म भी हम आसानी से बना सकते हैं। देखिए आपसे क्या कहता है, हमारे पास लिखा है x minus y minus z, this will be 0। तो आप इसको लिख सकते हो x I cap y j cap और z k cap, इसका डॉट करेंगे i cap minus j cap minus k cap के साथ, तो जीरो हो जाएगा। तो हम इसको लिखेंगे vector r dot I cap minus j cap और माइनस का 0, this will be equal to 0। So this will be the required equation of the plane in the vector form. ये plane का इक्वेशन है वेक्टर फॉर्म के अंदर, बिल्कुल सिंपल सी चीज है और वही कंसेप्ट है जो हमने आपको सिखाए थे। क्या अगर एक line किसी भी एक plane में लाई करती है तो वहां से जहां से line पास करेगा वहां से plane भी पास करेगा, और जो plane का नॉर्मल होगा वो दोनों लाइंस के परपेंडिकुलर होगा। ठीक है जी, तो सिंपल क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट जो दो पार्ट है अगले क्वेश्चन के मोस्ट इंपॉर्टेंट है और सीबीएसई ने अपने पेपर्स में पूछे हुए क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैं क्वेश्चन की स्टेटमेंट लिख देता हूं, आप मुझे फटाफट से करके दिखाएंगे उसको। लगभग लगभग ऐसा ही क्वेश्चन है, बस थोड़ी सी शक्ल बदली गई है, बाकी इस क्वेश्चन में कुछ भी अलग नहीं है। क्वेश्चन लिख देता हूं मैं आपसे। कहता है if the lines are perpendicular to each other. आपसे कहता है क्वेश्चन नंबर 10 है, क्वेश्चन नंबर 10 का फर्स्ट पार्ट है। आपसे क्या कहता है, this is given to be x minus 1 by minus 3, उसके बाद लिखा है y minus 2 by minus का 2k, और फिर हमारे पास है z minus 3 by 2। उसके बाद हमारे पास लिखा है x minus 1 by k, फिर हमारे पास है y minus 2 by 1, और फिर हमारे पास लिखा है z minus 3 by 5। आपसे कहते हैं बोथ लाइंस are perpendicular, दोनों की दोनों लाइनें परपेंडिकुलर है। सबसे पहले k का वैल्यू बताओ। Also find the equation, also find the equation of plane, also find the equation of plane containing these lines, containing these lines. उस plane की इक्वेशन बतानी है जो इन दोनों लाइंस को अपने बीच में समाये हुए है। ठीक है, तो इसको मैं इतना रब करता हूं, अब फटाफट से सोचिए और मुझे बताइए इस क्वेश्चन को कैसे करना चाहिए। X minus 1 by 3, y minus 2 by 2k minus का 2k और z minus 3 by 2। ऐसे हमारे पास एक line और है x minus 1 by k, y minus 2 by 1 और z minus 3 by 5। आपसे बोलता है ये दोनों की दोनों लाइंस जो है वो आपस में परपेंडिकुलर है, आपको k का वैल्यू बताना है और साथ में उस plane की इक्वेशन निकालनी है जिसके बीच में ये दोनों की दोनों लाइंस जो है वो लाई करती हैं। ठीक है, तो आसान सी चीज है, फटाफट k का वैल्यू तो निकल गया होगा। ठीक है, आप क्या लिखोगे, as As both lines are perpendicular, दोनों लाइनें परपेंडिकुलर है, इसलिए क्या होगा, b1 dot b2 must be equal to 0। तो इसका b1 क्या है, -3 मल्टीप्लाई k, तो माइनस का 3k, minus का 2 मल्टीप्लाई 1 तो माइनस का 2k, और 2 का मल्टीप्लाई 5 से करेंगे तो प्लस का 10, this will be equal to 0। ठीक है, इसको इधर लेके आऊंगा, 10 is equal to 5k, तो k का वैल्यू आएगा 10/5, कैंसिल कर देंगे तो k का वैल्यू 2 आ जाएगा। ठीक है, तो k का वैल्यू तो आ गया। कोई भी दो लाइंस परपेंडिकुलर है तो ऑब्वियस सी बात है उनके डायरेक्शंस का जो प्रोडक्ट होगा वो 0 के बराबर होगा। चलिए आगे क्या कहता है, हम लोगों को एक plane की इक्वेशन निकालनी है, उसके बीच में दो लाइनें हैं, x minus 1 by -3, y minus 2 by minus का 2k, k का वैल्यू 2 है तो 4 हो गया, और z minus 3 by 2। एक line तो ये है, ठीक है ना, एक जो line है वो ये वाली line है, उसकी इक्वेशन ये है, और एक line और है, इसका इक्वेशन क्या है, x minus 1 by 2, next क्या है y minus 2 by 1, और उससे नेक्स्ट क्या है z minus 3 by 5। ऐसे ही है ना। सबसे पहले आप मुझे ये बताओ इस line का पासिंग पॉइंट क्या है। इस line का पासिंग पॉइंट है 1 2 3, और इस line का पासिंग पॉइंट भी कितना है 1 2 3। इसकी डायरेक्शन रेशियोज क्या है, माइनस का 3, माइनस का 4 और 2, और इसका डायरेक्शन रेशियोज क्या है 2 1 और 5। ऐसा है कि नहीं? अब हमें क्या निकालना है, इस plane का इक्वेशन निकालना है। आपको मालूम है अगर मुझे किसी plane का इक्वेशन निकालना है इसके लिए तो पासिंग पॉइंट चाहिए और एक नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज चाहिए। तो भाई ये जो है वो हमारे पास क्या है, इसका नॉर्मल है, और इसके नॉर्मल की जो डायरेक्शन रेशियोज है उसको हमने एबीसी माना, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था। कर लेंगे इसको। चलिए आप क्या लिखोगे, let A B C be direction ratios of normal to plane. जो एबीसी है वो plane के नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज है। पासिंग पॉइंट 1 2 3 है ये, तो आप क्या लिखोगे, so equation of required plane, जो रिक्वायर्ड plane है उसकी इक्वेशन क्या होगा, a into x minus 1 plus का b into y minus 2 और प्लस का c into z minus 3, this will be equation number 1। सही है जी। उसके बाद आप क्या लिखोगे, as both lines lies in plane, दोनों की दोनों लाइनें plane में लाई करती हैं, और अगर plane में लाई करती है तो पक्का है कि b dot n जो है वो जीरो के बराबर होगा। ये तो हमने आपको सिखाया ही था कि अगर कोई भी एक line किसी plane में लाई करेगी तो उसके नॉर्मल के परपेंडिकुलर होगा। ठीक है जी, आगे चलते हैं। तो इसका डायरेक्शन रेशियो कितना है, माइनस का 3a minus का 4b और प्लस का 2c किसके इक्वल आ गया, जीरो के।
इसके भी perpendicular है तो 2a plus का 1b और प्लस का 5c, this will be equal to 0। Again हम लोग यहाँ पे क्या लगाएंगे, 23-12 वाला मेथड लगाएंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस का 4 और 1, 2 और 5, -3 और 2, -4 और 1, this will be a b c। तो इसका वैल्यू निकालिए क्या आएगा, this will be minus का 20 माइनस का 2, b का वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास आएगा 4 और प्लस का 15, और c का वैल्यू निकालेंगे तो आएगा माइनस का 3 और प्लस का 8। तो a का वैल्यू आ गया माइनस का 22, b का वैल्यू आ गया 4 और प्लस का 15 19, और c का वैल्यू आ गया 5, तो माइनस का 22, 19 और 5 ऐसा बन जाएगा। तो इसकी वैल्यू का इक्वेशन नंबर 1 में पुट करो तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस का 22 इंटू एक्स माइनस 1 प्लस का 19 इंटू वाई माइनस 2 और प्लस का 5 into z minus 3, this will be equal to 0। तो क्या बनेगा, माइनस का 22x plus का 22 प्लस का 19y और माइनस का 38 और प्लस का 5z और माइनस का 15, this will be 0। तो आप इसको लिख सकते हो माइनस का 22x plus का 19y और प्लस का 5z, 22 में से 38 जाएगा तो माइनस का 16 और माइनस का 15 कितना हो जाएगा, माइनस का 31। जब आप उसको उधर ले जाएंगे तो प्लस का 31, ठीक है। So this will be the required equation of the plane containing both the lines, ठीक है। अगर इसका वेक्टर फॉर्म निकालना है तो हम वेक्टर फॉर्म भी निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, क्या लिखोगे, vector equation of plane, the vector equation of plane is, क्या बनेगा बोलो, हम इसको लिखेंगे वेक्टर r dot minus का 22 i cap plus का 19 j cap और प्लस का 5 k cap, this will be equal to 33। तो ऐसा हमारा आंसर आएगा। बिल्कुल सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। कोई भी दो लाइंस आपस में परपेंडिकुलर है तो उनके डायरेक्शन रेशियोज के प्रोडक्ट का सम जीरो होगा। के का वैल्यू निकालना, के की वैल्यू को पुट किया, ये दोनों लाइंस plane के बीच में लाई करती है, जहां से line पास करेगी वहां से plane पास करेगा। दोनों line का पासिंग पॉइंट 1 2 3 है और डायरेक्शन रेशियोज -3 -4 और 2 है। तो ABC से मल्टीप्लाई करके जीरो के इक्वल रखा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड लगा के ABC का वैल्यू निकाला, उस ABC की वैल्यू को वापस पुट किया, तो वापस पुट करने के बाद जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। That will be the required equation of the plane. ये plane की रिक्वायर्ड इक्वेशन है, ठीक है जी, कर लेंगे इसको, सिंपल क्वेश्चन था बिल्कुल। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कहता है, इसी का सेकंड पार्ट है और सीबीएसई ने 2015 के पेपर में पूछा था। ये जो पिछले वाला क्वेश्चन था ये सीबीएसई का 2012 का क्वेश्चन था और जो अगले वाला मैं करा रहा हूं वो 2015 का क्वेश्चन है। अच्छा है, थोड़ा दिमाग लगाने वाला है क्वेश्चन, बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है। मैं आपको सिर्फ बना के दे दूंगा, बाकी आपको अपने आप से कर लेना, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल सेम है, कुछ अलग तो है नहीं इसमें।
आपसे कहता है हम लोगों को दो लाइंस दे रखी है और आपसे कहता है जो दो लाइंस है वो इंटरसेक्टिंग लाइंस है। अगर वो इंटरसेक्टिंग लाइंस है तो आपको k का वैल्यू बताना है, जो k हमारे पास होगा उस k का वैल्यू क्या है। ठीक है, जैसे क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 10 है। क्वेश्चन नंबर 10 के सेकंड पार्ट में आपसे क्या कहता है, x minus 1/2 y plus 1/3 z minus 1/4 x minus 3/1 y minus k by 2 z by 1। आपसे कहते हैं ये लाइनें इंटरसेक्ट करती हैं, आपको k की वैल्यू बतानी है। Also find the equation, also find the equation of plane, also find the equation of plane containing both the lines, containing both the lines। ठीक है, कोई भी दो लाइंस आपस में इंटरसेक्ट करती है और हम लोगों को उस plane की इक्वेशन निकालनी है जिसके बीच में दोनों लाइनें कंटेन है। ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे, सबसे पहले आप लिखोगे as both lines are intersecting, दोनों की दोनों लाइनें जो है वो इंटरसेक्टिंग है। अगर इंटरसेक्टिंग है तो आपको मैंने इंटरसेक्टिंग का कंडीशन बताया था, या आप लिख सकते हैं shortest distance will be zero। इसका मतलब a2 minus a1 dot b1 cross b2 divide by magnitude of b1 cross b2 must be equal to 0, ऐसा बनेगा। तो ये उधर जाके जीरो हो जाएगा। तो कंडीशन हमने आपको पहले भी बताई थी, a2 minus a1 dot b1 cross b2 this will be equal to 0, ऐसे होता है ना, a2 minus a1 dot b1 cross b2 this will be equal to 0, सही है। चलिए इसका पासिंग पॉइंट देखते हैं, 1 -1 और 1, डायरेक्शन रेशियोज बोलो 2 3 और 4, इसका पासिंग पॉइंट बोलो 3 k और 0, डायरेक्शन रेशियोज 1 2 और 1। तो इसके बीच में वैल्यू लगाओ सीधी, डिटरमिनेंट बनेगा 3 क्रॉस 3 का, a2 minus a1, सो 3 माइनस 1, तो आप इसको लिख देना 3 माइनस 1, या सीधा लिख दो 3 माइनस 1 का मतलब 2, k minus 1, minus 1 पहले से है तो k plus का 1, उसके बाद हमारे पास क्या लिखा है 0 और ये क्या है -1, so this will be -1। Direction ratios का वेक्टर कितना है 2 3 और 4, और इसके डायरेक्शन रेशियोज कितनी है, this will be 1 2 1, this will be equal to क्या आएगा 0। तो हम यहां से k का वैल्यू निकाल सकते हैं, एक्सपेंड कीजिए इसको। जब हम इसको फर्स्ट रो से एक्सपेंड करेंगे then you will get it as 3 minus 8, माइनस का k plus 1 ये उधर जाएगा तो 2 minus 4, this will be 2 minus 4, minus का 1 ये उधर जाएगा, this will be 4 minus 3, this will be equal to 0। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, this will be 2 into minus 5। Next हमारे पास क्या आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो 2k plus का 2 और 4 में से 3 जाएगा तो minus 1, this will be 0। तो हम इसको लिख सकते हैं माइनस का 10 प्लस का 2k और 2 में से 1 जाएगा तो 1 हो जाएगा। तो अब हम इसको लिखेंगे 2k minus 9, this will be 0 and 2k will be equal to 9। और जब आप यहां से k का वैल्यू निकालेंगे तो k का वैल्यू कितना आ जाएगा, 9/2 आ जाएगा। सही है। तो k की वैल्यू को पुट कर दीजिए। अगर आप k की वैल्यू को पुट करेंगे, अब हमें क्या करना है, अब हमें plane की इक्वेशन निकालनी है। वो plane जो है वो दो लाइनें उसके बीच में कंटेन करती है, पैरेलल नहीं है, ये जाके आगे इंटरसेक्ट करेंगे, तो जस्ट वैसे प्रेजेंटेशन के लिए, ठीक है। तो हमने इसको लिखा x minus 1/2, next हमारे पास है y plus का 1/3 और नेक्स्ट हमारे पास है z minus 1/4। उससे अगले में आपसे क्या कहता है, x minus 3/1, फिर हमारे पास क्या है y minus k, और k का वैल्यू हमने आपको निकाल के दिया 9/2, इसका वैल्यू 2 है और आप इसको लिखोगे तो क्या आएगा, z by 1 आएगा। अब हमें क्या करना है, अब हम लोगों को इस plane की इक्वेशन निकालनी है। इस plane के नॉर्मल की डायरेक्शन रेशियोज ABC मानिए। पासिंग पॉइंट आपको दिख ही रहा है, इसका पासिंग पॉइंट है 1 -1 और 1, ठीक है। इसका डायरेक्शन रेशियोज क्या है 2 3 4 और इसका डायरेक्शन रेशियोज क्या है 1 2 1। आगे मैं नहीं कर रहा हूं, आगे आप अपने आप से करेंगे, उम्मीद करते हैं आप कर लेंगे ना, आसान है बिल्कुल। भाई पासिंग पॉइंट मिल गया तो a into क्या बन जाएगा, a into x minus 1, b into y plus का 1 और c into z minus 1, this will be equal to 0। सही है कि नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप लिख देना ये line plane के बीच में लाई करती है, so b dot n this will be 0। इसको लिखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, this will be 2a plus का 3b plus का 4c, this will be 0। और इसको लिखेंगे तो a plus का 2b plus का c, this will be 0। अब आपको a b c का वैल्यू निकालना है, जैसे आपको सिखाया था, उस ABC की वैल्यू को वापस इसके बीच में डाल देना है, तो हमारे पास plane का रिक्वायर्ड इक्वेशन आ जाएगा, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन हमारे पेपर में 6 मार्क्स का आता है, जिसके बीच में से 1 या 2 नंबर का ये k का वैल्यू निकालना है और बाकी 4 नंबर का है जो plane की इक्वेशन निकालना है। वेक्टर पूछेगा तो वेक्टर लिख देना, कार्टेशियन पूछेगा तो कार्टेशियन लिख देना, कौन सी बड़ी बात है, कर लेंगे इसको, हो जाएगा। तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। अगले 4 क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल एक अलग से तरह की कैटेगरी है, जिसको हमने आपको लाइंस में भी पढ़ाया था। आपको याद होगा, आपको मैंने foot of perpendicular निकालना सिखाया था किसी भी एक पॉइंट का किसी भी एक line से। फिर हमने इक्वेशन ऑफ perpendicular निकालना सीखा था, इमेज सीखा था और साथ में लेंथ सीखा था। वही सारे काम हम लोगों को यहाँ पे करने हैं, ठीक है।
अब हम लोगों को उस plane से उस पॉइंट का foot of perpendicular निकालना है, उसी का इमेज निकालना है, ठीक है, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है। तीन चार क्वेश्चंस हैं, एक दो मैं करवा देता हूं, एक दो आप अपने आप से कर लेना, इंपॉर्टेंट है, सीबीएसई में आ जाते हैं, ठीक है। जैसे क्वेश्चन नंबर 11 है, क्वेश्चन नंबर 11 में आपसे क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 11 में आपसे कहता है find the foot of perpendicular, find the foot of perpendicular drawn from, find the foot of perpendicular drawn from 1 to 5, 1 to 5 to plane, एक plane के, वो plane क्या है, vector r dot 3 i cap minus का j cap plus का k cap, this will be equal to 7, ठीक है। आपसे क्या कहते हैं, हम लोगों को foot of perpendicular निकालना है 1 to 5 से एक plane का, ठीक है। आसान है, निकाल लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं। देखिए एक बार सामने क्या कहता है, आपसे कहते हैं ये हमारे पास plane है, इस plane का इक्वेशन है vector r dot 3 i cap minus का जे कैप और प्लस का k cap, this will be 7। यहां पे आप लिख लो, क्या लिखोगे, x I y j cap z k cap dot 3 i cap minus का जे कैप प्लस का k cap, this will be 7। जब हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो 3x, इसको लिखेंगे माइनस का y plus का z, this will be equal to 7। तो ये plane का इक्वेशन है। अब हमें क्या करना है, हम लोगों को foot of perpendicular निकालना है। इसका मतलब मुझे पॉइंट P निकालना है, और Q मुझे दे रखा है 1, 2 और 5, सही है कि नहीं है? तो हम लोगों को P के कोऑर्डिनेट्स बताने कि foot of perpendicular क्या आएगा, निकाल सकते हैं, आसान है बिल्कुल। कैसे निकालेंगे बोलो? सबसे पहले मैं QP का इक्वेशन लिखूंगा। अगर QP क्या है, एक line है, अगर मुझे line का इक्वेशन निकालना है तो उसके लिए एक तो पासिंग पॉइंट चाहिए और एक डायरेक्शन रेशियो चाहिए। ये line plane के परपेंडिकुलर है, इसका या तो ये खुद नॉर्मल है या तो ये नॉर्मल के पैरेलल है। तो इसके नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज कितनी है, इसके नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज है 3 -1 3 -1 एंड 1, सही है ना, 3 -1 एंड 1। तो आप लिख देना so direction ratios of normal to plane, तो कितना बन गया 3 -1 और 1। अगर मैं आपसे बोलूं लिखो इक्वेशन ऑफ QP, तो QP का इक्वेशन निकालना है, क्या आएगा बोलो? तो हम इसको लिख सकते हैं x -1 y -2 z -5 divide by 3, इसको मैं लिखूंगा -1 and this will be equal to 1, ठीक है। तो x -1 y -2 by -1 और z -5 by 1। अब आप क्या लिखोगे, any point Any point P on line Q P is given by, कैसे मिलेगा, लैम्डा के बराबर रख के। So x minus 1 by 3, y minus 2 by minus 1, z minus 5 by 1, this will be equal to lambda. सही है। तो हम लोग यहां से p के कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हैं। बोलिए क्या आएंगे, 3 का मल्टीप्लाई लैम्डा से करेंगे, -1 है तो आप इसको लिखोगे 3 लैम्डा प्लस 1, इसका मल्टीप्लाई इधर कीजिए माइनस का लैम्डा प्लस का 2, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो लैम्डा प्लस का 5, तो ये हमारे पास P point आ जाएगा। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप ये बोलोगे P point जो है वो plane के ऊपर लाई करता है, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, P lies on plane, जो P है वो plane के ऊपर लाई करता है। So it must satisfy its equation, so it must satisfy its equation, इसलिए इसकी इक्वेशन को पक्का है सेटिस्फाई करेगा। तो पुट कर दीजिए, इसमें क्या बनेगा बोलो, 3 मल्टीप्लाई बाय 3 लैम्डा प्लस का 1, इसको लिखेंगे माइनस का लैम्डा प्लस का 2, प्लस का z लिखेंगे तो लैम्डा प्लस का 5, this will be equal to 7। तो ये क्या बन जाएगा, 9 लैम्डा प्लस का 3 प्लस का लैम्डा माइनस 2 प्लस का लैम्डा प्लस का 5, this will be 7। 9 और 1 10 और 1 11, तो हमने इसको लिखा 11 लैम्डा, इसको लिखेंगे 3 और 5 8, 8 में से 2 जाएगा तो कितना आ जाएगा माइनस का 6। So 11 lambda will be 6 and the value of lambda this will be equal to 6 by 11, ठीक है। 6 बाई 11 वैल्यू इसके बीच में डाल के देखो और मुझे बताओ क्या आंसर आने वाला है। बिल्कुल आसान सी चीज है, कुछ भी नहीं है इसमें। एक बार दोबारा से चेक कर लेते हैं। 3 लैम्डा प्लस 1 माइनस का लैम्डा प्लस का 2 और लैम्डा प्लस का 5, ये तो बिल्कुल ओके है। तो हमने इसको इसके बीच में पुट किया तो हमारे पास क्या बनेगा, 3 इंटू में 3 लैम्डा प्लस का 1, माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, तो लैम्डा माइनस 2 और जेड का वैल्यू लगाया लैम्डा प्लस का 5, बिल्कुल ठीक है। ये 11 हो गया, 5 और 3 8, 7 आएगा ना यहाँ पे, 0 थोड़ी है, 7 है ना यहाँ पे, 5 और 3 8 में से 2 गया 6, ठीक है, और ये आएगा प्लस का, और यहाँ कितना है 7, तो इसको लिखोगे तो क्या आएगा 7 माइनस 6, तो लैम्डा का वैल्यू आ गया 1/11। उस लैम्डा की वैल्यू को आप यहां पुट कर दीजिए और P का कोऑर्डिनेट्स निकल आएगा। तो आप इसको लिखेंगे P 3/11 plus का 1, नेक्स्ट आएगा माइनस का 1/11 और प्लस का 2, सही है। और उसके बाद आप इसको लिखोगे 1/11 और प्लस का 5, तो P के कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, 11 और 3 14, तो 14/11।
22 minus 1 21/11, 55 और 1 लिखेंगे तो 56/11। This will be the required foot of perpendicular for the point 1 to 5 from the given plane. 14/11, 21/11 और साथ में 56/11 जो है वो हमारा आंसर आएगा। बिल्कुल सही है, यही आंसर हमारी बुक में दे रखा है। Find the foot of the perpendicular drawn from 1 to 5 to this plane. तो ये 1 to 5 था, तो हम लोगों ने सबसे पहले क्या किया, नॉर्मल की डायरेक्शन रेशियो लेके PQ का इक्वेशन लिखा। PQ के ऊपर अगर मैं कोई भी जनरल पॉइंट निकालना चाहता हूं तो मैंने इसको लैम्डा के बराबर रखा, तो मेरे को P point मिल गया। अब आपने क्या बोला, जो पॉइंट P है वो plane के बीच में है, इस वाला plane की इक्वेशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो हमने इसको plane की इक्वेशन में पुट करके लैम्डा का वैल्यू निकाल लिया। इस लैम्डा की वैल्यू को हमने इसके बीच में पुट कर दिया तो पॉइंट P मिल गया। The point P is said to be the foot of the perpendicular drawn from 1 to 5 to the plane vector r dot 3i cap minus का j cap plus का k cap, this will be 7। ठीक है, कर सकते हैं, आसान है, बिल्कुल आसान सा है, कुछ भी नहीं है इसमें। अगला क्वेश्चन देते हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए, आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। जो सीबीएसई पूछता है, सीबीएसई किस तरह के सवाल यहां से पूछता है, लिखिए क्या कहता है, find the equation of the plane passing through the point 1 2 1। And बड़ी स्टेटमेंट दे देता है जिससे हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूज नहीं होना है। अरे दत्ती भर नकली क्वेश्चन आते हैं सीबीएसई में 3D से, इतने नकली, आप ये बोलेंगे इतना मजाक सा हो रहा है पेपर में। तो इतना पढ़ने के बाद कुछ नहीं है, क्वेश्चन बहुत आसानी से सोल्व होता है। जेईई मेंस का क्वेश्चन भी कोई ज्यादा मुश्किल नहीं होता है, बस एक बार कंसेप्ट बढ़ाने की बात है, कंसेप्ट बढ़ गया तो समझ लेना क्वेश्चन अपने आप से हो जाएगा। ठीक है, देखो क्या कहता है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 12 है। क्वेश्चन नंबर 12 का सेकंड पार्ट आपसे क्या कहता है, आपसे कहता है find equation of plane, find equation of plane passing through, passing through कहां से, 1 2 1 and perpendicular to the line joining, and perpendicular to the line joining क्या है, 1 4 2 and 2 3 5। ठीक है, also find the coordinates of foot of perpendicular, also find the coordinates of the foot of the perpendicular and perpendicular distance from 403, from 403 above the plane, on the above plane, ठीक है। इसका मतलब क्या है, टुच्ची सी हरकत किया, पिछली एक्सरसाइज वाला क्वेश्चन बीच में डाल के पहले plane का इक्वेशन निकालना है, उसके बाद जो क्वेश्चन वही है जो भी हमने आपको पढ़ाया था। चलो देखते हैं, कुछ नहीं है, खुद दूसरा क्वेश्चन है, देखिए आसान है। आपसे कहते हैं ये plane है, इसकी इक्वेशन निकालनी है। सबसे पहली चीज हमारी प्रिया 1 2 1 दे रखी है, इसके बीच में दे रखी है ना, क्योंकि यही तो पासिंग पॉइंट चाहिए। उसके बाद आपसे कहता है ये वाला जो plane है वो एक line के परपेंडिकुलर है, line के परपेंडिकुलर है, दो पॉइंट्स को वो ज्वाइन करता है, ठीक है। कौन से को, 1 4 और 2। फिर आपसे क्या कहता है 2 3 और 5। तो सबसे पहले आपसे कहते हैं आपको plane का इक्वेशन बताना है। बता सकते हैं, आसान है, क्योंकि ये line plane के परपेंडिकुलर है तो ऑब्वियस सी बात है नॉर्मल के पैरेलल है, तो जो डायरेक्शन रेशियो इसका होगा वो सेम टू सेम किसका होगा, नॉर्मल का भी होगा, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, so direction ratios of line perpendicular to plane, बोले क्या आएगा, 2 में से 1 जाएगा तो 1 आ गया, 3 में से 4 गया तो -1 आ गया, और 5 में से 2 जाएगा तो 3 आएगा, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, as normal and line are parallel, जो नॉर्मल और line है वो पैरेलल है, so direction ratios of normal to plane, जो plane का नॉर्मल है उसकी डायरेक्शन रेशियोज कितनी आ जाएंगी, this will be 1 -1 and 3। तो हमने इसको लिखा 1 -1 एंड 3, सही है। तो क्या हम plane का इक्वेशन लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो आप क्या लिखोगे, सो equation of plane लिखना बहुत ही सरल है। कैसे लिखेंगे बोलो, ए इंटू सॉरी ए क्यों लिखूंगा बोलो, 1 इंटू एक्स माइनस 1 माइनस का 1 इंटू वाई माइनस 2 प्लस का 3 इंटू में z minus 1, this will be 0। तो क्या बनेगा, x minus 1 minus का y plus का 2 3z minus का 3, this will be 0। तो क्या बन जाएगा बोलो, x minus Y plus का 3z, 2 में से 4 जाएगा तो माइनस का 2, तो ये उधर जाके प्लस का 2 हो जाएगा। So this will be the required equation of the plane. ये plane का इक्वेशन है। तो यहां तक तो कोई समस्या है नहीं, बिल्कुल आसान सी चीज थी। आगे क्या करेंगे, पिछली बार वाला काम है। आप क्या करोगे, अब हमें एक पॉइंट दे रखा है P, जो पॉइंट P है that is given to be 4 0 3। अब हमें क्या करना है, अब हम लोगों को क्या करना है बोलो, अब हम लोगों को इक्वेशन लिखना है। तो आप क्या लिखोगे, equation of line PQ। बोले जो PQ है उस PQ का इक्वेशन क्या आएगा, तो लिख सकते हैं पासिंग पॉइंट हमारे पास है x minus 4, y minus 0 और z minus 3, सही है। डायरेक्शन रेशियोज क्या है, 1 -1 एंड 3। उसके बाद आप क्या लिखोगे, Q be any point on the line, then Q be any point on line PQ which lies on plane, plane के ऊपर लाई करता है, तो लैम्डा के बराबर रखो, Q के कोऑर्डिनेट निकालो, कितने आएंगे बोलो, ये उधर जाके मल्टीप्लाई होगा तो हम इसको लिखेंगे लैम्डा प्लस का 4। नेक्स्ट हमारे पास आएगा माइनस का लैम्डा और इसको मैं उधर ले जाऊंगा तो 3 लैम्डा प्लस का 3, तो ये हमारे पास Q के कोऑर्डिनेट आ जाएंगे, सही है। अब आप क्या लिखोगे, Q lies on plane so it must satisfy equation of plane, इसलिए ये plane की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो plane की इक्वेशन में पुट कर दो, तो आप इसको लिखोगे लैम्डा प्लस का 4 माइनस माइनस प्लस का लैम्डा और प्लस का 3 इंटू में 3 लैम्डा प्लस का 3, this will be equal to किसके इक्वल आ जाएगा 2 के। तो हम इसको लिख सकते हैं 2 लैम्डा प्लस का 4 9 लैम्डा प्लस का 9, this will be equal to 2, ऐसा बन जाएगा। तो ये हमारे पास क्या आएगा, 9 और 2 कितना आ गया, 11 लैम्डा, 2 माइनस 13, तो जब हम यहां से लैम्डा की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आएगा, -1। सो लैम्डा का वैल्यू -1 आ गया, तो इसमें पुट कर सकते हैं। जब आप इसे पुट करेंगे तो Q का वैल्यू क्या आ जाएगा बोलो, -1 प्लस का 4, नेक्स्ट क्या आएगा माइनस का -1, -3 प्लस का 3, तो Q की वैल्यू आएगी 3 1 और 0, सही है। तो हमने देख लिया जो Q point हमारे पास आ गया, Q point हमारे पास क्या आ गया, आप इसको यहां लिख लो ना थोड़ा यहां करके 1 2 1, और यहां मैंने Q point लिख लिया तो Q point मेरे पास क्या आ गया 3 1 और 0, तो foot of perpendicular आ गए। अब हमें क्या निकालना है, लेंथ ऑफ perpendicular निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको लिख देना, ये P है और ये हमारे पास Q है, Q है, ठीक है। तो P का वैल्यू कितना है 4 0 और 3, और Q का वैल्यू कितना है 3 1 और 0। तो PQ का लेंथ निकालेंगे, बोले क्या आ गया 3 माइनस 4, सो 3 माइनस 4 का होल स्क्वायर, 1 माइनस 0 का होल स्क्वायर और 0 माइनस 3 का होल स्क्वायर, तो कितना आएगा, this will be equal to 1 plus का 1 प्लस का 9, this will gives you √11 units। तो √11 यूनिट्स जो है वो लेंथ ऑफ perpendicular है 121 से, सॉरी 403 से इस रिक्वायर्ड plane के ऊपर। अगर सीबीएसई क्वेश्चन पूछेगा तो ज्यादा से ज्यादा ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, इससे ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं आएगा। कहने का मतलब है जैसे पिछले क्वेश्चन में plane का इक्वेशन दे रखा था, इस क्वेश्चन में आपको plane का इक्वेशन नहीं देगा, plane का इक्वेशन आपको निकालना होगा और उसके बाद फिर आपको foot of perpendicular और लेंथ ऑफ perpendicular निकालने, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने पहले निकाले थे। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कैसा है, इमेज निकालने वाला है। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हो सकता है पेपर में आपसे दोनों तीनों चीजें इकट्ठी निकलवा ले। आपको बोले लेंथ ऑफ perpendicular निकालो, foot of perpendicular निकालो और इमेज निकालो। आपको याद होगा line वाली एक्सरसाइज में हमने आपको सिखाया था जितनी भी line है, जितनी भी plane है, ये सारे plane मिरर की तरह काम करते हैं। तो जितना इमेज, जितना ऑब्जेक्ट ऊपर होगा उतना ही उसका इमेज नीचे की तरफ बनेगा। तो कहने का मतलब जो foot of perpendicular होगा वो मिड पॉइंट होगा। ठीक है, तो अभी निकाल के दिखाते हैं क्वेश्चन, उसके बाद फिर हम लोग आगे चलेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 13 हमारे पास है। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, क्वेश्चन नंबर 13 में आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 13 में आपसे कहता है, आपको सीबीएसई का ही क्वेश्चन कराते हैं, 2016 के पेपर में पूछा हुआ क्वेश्चन है। Find the position vector of foot of perpendicular and the perpendicular distance from the point whose position vector is given by। आपसे कहता है एक पॉइंट का foot of perpendicular बताना है, उसका पोजीशन वेक्टर दे रखा है। उसका पोजीशन वेक्टर क्या दे रखा है, 2i cap, 3j cap और प्लस का 4k cap. और plane का इक्वेशन क्या है, vector r dot 2i cap plus का j cap plus का 3k cap, this will be equal to 26। तो हम लोगों को यहां पे तीन काम करने हैं। सबसे पहला पिछले वाले क्वेश्चन की तरह foot of perpendicular, फिर लेंथ ऑफ perpendicular और फिर इमेज ऑफ 2 3 4। अगर मैं इसको सिंपल लिखूंगा 2 3 4 का इमेज निकालना है इस plane के अंदर। सही है, करें शुरू। इसकी इक्वेशन कार्टेशियन में लिखता हूं पहले मैं, 2x plus का y plus का 3z, this will be 26। सबसे पहले मुझे बताओ नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे, 2 1 एंड 3। तो आप लिख लेना direction ratios of normal of plane. जो plane है उसके नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज कितनी है, 2 1 और 3। ठीक है, जो नॉर्मल है, जो plane का नॉर्मल है उसके डायरेक्शन रेशियोज क्या बनेगा, 2 1। थक गए क्या? <laughs> कुछ नहीं है। Direction ratios of normal to plane 2 1 3। तो आप क्या लिखोगे, so equation of line PQ is, अगर मैं PQ की इक्वेशन निकालना चाहता हूं, बोलो क्या आएगा, x minus 2 y minus 3 z minus 4 divide by 2 1 3। उसके बाद आप क्या लिखोगे, Q be any point on line, Q be any point on the line which also lies on plane, जो plane के ऊपर भी लाई करता है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसको लैम्डा के बराबर रख दिया। तो भाई Q के कोऑर्डिनेट्स निकालने स्टार्ट किए तो हमारे पास आएगा 2 लैम्डा प्लस का 2, लैम्डा प्लस का 3, 3 लैम्डा प्लस का 4, ये Q आ गया। अब आप क्या लिखोगे, it must satisfy equation of plane. ये plane की इक्वेशन को संतुष्ट करेगा जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया है। तो पुट कीजिए, क्या बनेगा बोलो, 2 इंटू x का वैल्यू कितना है, x का वैल्यू 2 लैम्डा प्लस का 2, फिर क्या आएगा प्लस का y, तो लैम्डा प्लस का 3, और फिर है 3z, तो 3z को हम लिखेंगे 3 इंटू में 3 लैम्डा प्लस का 4, this will be equal to 0। 0 नहीं आएगा, ये गलती होती है, मेरे से बहुत बार होती है, आपसे भी होगा। जल्दबाजी में हर बार हमको 0 लिखने की आदत है, लेकिन 26 है plane में पुट करेंगे, ठीक है, यही गलती होगा पेपर में। 4 लैम्डा प्लस का 4, लैम्डा प्लस का 3, 9 लैम्डा प्लस का 12, this will be 26। तो 4 और 9 13 और 1 14, तो ये बन गया 14 लैम्डा। 4 और 3 7, 7 और 12, 7 और 12 कितना आ गया 19, और ये हमारे पास आ गया 26। So 14 lambda will be 26 minus 19 which will be equal to 7. So lambda will be 7 by 14. Cancel करेंगे तो लैम्डा का वैल्यू 1/2 आ जाएगा, सही है। तो लैम्डा की वैल्यू को 1/2 पुट कर दीजिए। जब आप लैम्डा की वैल्यू को 1/2 पुट करेंगे तो Q हमारे पास क्या आएगा बोलो, Q will be 2 multiply 1/2 plus 2, 1/2 plus का 3, 3/2 प्लस का 4। तो Q का वैल्यू आएगा 2 में 1 ऐड करूंगा 3, इसको लिखूंगा 7/2 और मैं इसको लिखूंगा तो 11/2। तो हमारे पास Q के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे, सही है। तो foot of perpendicular तो आ गया। अब आप क्या निकालेंगे, perpendicular डिस्टेंस बोलो PQ क्या आएगा बोलो। जब आप PQ को निकालोगे तो क्या आएगा 3 माइनस 2, तो हमने इसको लिखा 3 माइनस 2 का होल स्क्वायर, 7/2, 7/2 माइनस का 3 इस सारे का होल स्क्वायर, और 11/2 माइनस 4 इस सारे का होल स्क्वायर। तो 3 में से 2 जाएगा 1, इसको लिखूंगा 1, 7 में से 6 जाएगा तो 1/4, और 11 में से 8 जाएगा तो हम इसको लिखेंगे 9/4। 4 एलसीएम आ गया, 4 प्लस का 1 प्लस का 9 डिवाइड बाय 4, तो इसको लिखेंगे √14/2।
तो √14/2 यूनिट्स जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, √14/2 जो है वो हमारा आंसर जो है वो आ जाएगा। सही है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए उसके बाद आपसे आगे क्या कहते हैं, इमेज निकालना है, तो इमेज निकाल सकते हैं। बोलिए इमेज क्या आएगा? आपसे बताया था Q के कोऑर्डिनेट तो हमारे पास है ही 3, 7/2, 11/2। तो जब हम इसका इमेज निकालेंगे तो नीचे जाएगा R और हम इसको लिखेंगे अल्फा बीटा गामा। ठीक है, आप क्या लिखोगे, R B image of P in the above plane. Above plane में जो R है वो P का इमेज होगा। तो आप देख सकते हो Q क्या होगा, मिड पॉइंट। तो आप लिखेंगे Q is mid point, जो Q है वो मिड पॉइंट होगा किसका, RP का या PR का। ठीक है, तो मिड पॉइंट फॉर्मूला अप्लाई कीजिए। जब आप मिड पॉइंट फॉर्मूला अप्लाई करेंगे so 3 this will be equal to 2 plus alpha by 2, so 2 plus का अल्फा बाई 2, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, 6 is equal to 2 plus का alpha, so alpha will be 6 minus 2, so the value of alpha will be equal to 4। ठीक है, आगे चलते हैं, 3 प्लस का बीटा बाई 2, 3 प्लस का beta by 2, this will be 7 by 2 cancel, 7 minus 3 तो कितना आ गया, 4 आ जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, 4 प्लस का गामा बाई 2, 4 प्लस का गामा बाई 2, 11 बाई 2 कैंसिल हो गया, तो गामा की वैल्यू 11 माइनस 4 तो 7 आ गया। तो इसका इमेज कितना आ गया, इसका इमेज आ गया 4, 4 और 7। ठीक है जी, तो हमने foot of perpendicular भी निकाल लिया, परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी निकाल लिया, और साथ में हम लोगों ने क्या निकाला, इस पॉइंट का इस plane के बीच में इमेज निकाल लिया। यही सीबीएसई का फेवरेट है, यही जेई का फेवरेट है, और यही क्वेश्चन एनडी का फेवरेट है। बस इन लोगों को यही क्वेश्चन मिलता है, घूम फिरा के इसी पे आ जाते हैं। ठीक है, तो सिंपल सा और बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। एक क्वेश्चन मैं आपको और दे रहा हूं, ये क्वेश्चन आप अपने आप घर से करेंगे, आपके लिए होमवर्क की तरह है। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा ना, आसान था, पिछली बार वाला है, बस इमेज निकालना है। इमेज निकालने के लिए जो आर पॉइंट, जो क्यू पॉइंट है वो पी आर का मिड पॉइंट है। ठीक है, क्वेश्चन लिखिए जो आपको अपने आप से करना है। क्वेश्चन लिखिए क्या है, आपसे कहते हैं प्रूव that image of, ये आप अपने आप से करेंगे question. Prove that image of, prove that image of 3 minus 2 and 1 in the plane 3x minus y plus का 4z, this will be equal to 2 Lies on the plane, lies on the plane x plus का y plus का z is equal to 4। ठीक है, आपको पहले पॉइंट का इमेज निकालना है और साथ में ये प्रूव करना है कि जो उसका इमेज आएगा plane में वो इस plane में लाई करेगा। तो आसान सी चीज है, आपको अपने आप से करना, मैं नहीं करूंगा बिल्कुल भी, just I am telling you कि आपको करना क्या है। इसमें एक पॉइंट है 3 -2 और 1, एक plane हमारे पास है वो क्या है 3x minus y plus का 4z equal to 2। हम लोगों को इसका इमेज निकालना है। मान लो इसका इमेज r आया, हमें प्रूव करना है कि वो इमेज जो है x plus y plus z is equal to 4 में लाई करेगा। कहने का मतलब क्या है, आपको इमेज निकालना है, इमेज निकल जाएगा पिछले वाले क्वेश्चन की तरह, उस इमेज को इसमें पुट करना है, ये सेटिस्फाई करेगा। अगर ये सेटिस्फाई कर गया तो इसका मतलब ये जो इमेज है वो इसको इस plane में लाई करता है, ठीक है, और हमारा क्वेश्चन प्रूव हो जाएगा। तो आप इसको करना अपने आप से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके साथ जो हमारा image, foot of perpendicular, equation of perpendicular और साथ में परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने वाला टॉपिक था वो खत्म हुआ। शाम को हम लोग और अच्छा क्वेश्चंस करेंगे इसके बीच में से। यही क्वेश्चन हमारे CBSE as well as competition exam में आते हैं, आप इसको अच्छे से कीजिए, ठीक है। और अगर आपको वीडियोस अच्छी लगी हो तो प्लीज अपने फ्रेंड सर्कल में इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टूडेंट जो है वो इसका बेनिफिट उठा सके, ठीक है जी। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं और तब तक के लिए best of luck to all of you.